Hello friends, welcome to all of you. G1 Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे सीएचओ के रिगार्डेड यानी community health officer के रिगार्डेड रफ्तार सीरीज, जिसके अंदर अभी तक हम इसके दो सेशन कर चुके हैं। आज हमारा ये थर्ड सेशन है जिसके अंदर एक छोटा सा एपिसोड अपन रखे हैं और इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किए हैं। ये मान के चलेगा ये टॉपिक आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से 100% सेलेक्टेड है और यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आना पक्का है। इसीलिए इस सेशन को कंप्लीटली वॉच कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, नोटबुक उठा लीजिएगा और मेंशन कर लीजिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएगा। तो पढ़िएगा। चलिएगा मैं स्टार्ट करता हूँ सेशन को। लाइक शेयर कर दीजिएगा फटाफट से ताकि सभी तक पहुँच जाए और सभी सेशन का बेनिफिट ले सके। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सभी तक पहुंचते रहे इसी तरीके से नोटिफिकेशन। चलेगा मैं स्टार्ट करता हूं।
हम यहाँ पर स्टेजेस ऑफ पीडियाट्रिक नर्सिंग के रिगार्डेड पढ़ेंगे, यानी कह सकते हैं हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कॉमन और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के regarded, that is stages of paediatric age या फिर डेवलपमेंटल स्टेजेस। देखिए डेवलपमेंटल स्टेजेस के बारे में आप सबको पता होगा। आफ्टर कंसेप्शन यानी फर्टिलाइजेशन हुआ, फर्टिलाइजेशन के बाद क्या-क्या डेवलपमेंटल स्टेजेस आती हैं वो सारी कुछ अपन डिस्कस करेंगे। Then हम डिस्कस करेंगे इमीडिएट केयर ऑफ न्यूबॉर्न और कंप्लीटली जानेंगे। कंप्लीटली इस एक सेशन के अंदर जितना भी बड़ा ये सेशन है उसके अंदर आपको कंप्लीटली जानकारी मिल जाएगी, पूरा डिस्कस अपन करने वाले हैं इस टॉपिक के रिगार्डेड। चलिए बढ़ते हैं। सबसे फर्स्ट वन पीडियाट्रिक एज क्या होती है आप सबको याद होना चाहिए। एक चाइल्ड एज क्या होती है वो आपको याद होना चाहिए। तो सिंपल सी लैंग्वेज में अपन कहे पीडियाट्रिक एज, देखिए पीडियाट्रिक एज यहाँ पर मैंने मेंशन किया है। पीडियाट्रिक एज को अपन कहते हैं कंसेप्शन से लेकर, कब से कंसेप्शन हुआ यानी फर्टिलाइजेशन हुआ, सेक्सुअली इंटरकोर्स हुआ, उसके बाद कंसेप्शन हुआ। कंसेप्शन मीन्स कह सकते हैं फर्टिलाइजेशन हो चुका है, अब कंसेप्शन हो चुका है, यानी कंसेप्शन से लेकर 16 इयर्स ऑफ एज, एक चाइल्ड की 16 इयर्स ऑफ एज तक पीडियाट्रिक एज होती है। आपने देखा होगा आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर जहां भी आप, अ, रहते हो वहां पर आपने देखा होगा अलग-अलग से हॉस्पिटल्स डिवाइडेड रहते हैं कि यहाँ से, अ, एक से सेटअप बनाया हुआ रहता है कि पीडियाट्रिक वार्ड इस तरीके से है और एडल्ट वार्ड इस तरीके से है, इस तरीके से होता है। उम्मीद है आप सबको याद होगा, कॉमन सी लैंग्वेज है। तो सिंपल सी अपन कहे पीडियाट्रिक एज क्या होती है, तो कंसेप्शन से लेकर, कब से लेकर, कंसेप्शन से लेकर 16 इयर्स ऑफ एज क्या होती है, पीडियाट्रिक एज होती है। यानी 16 साल के बच्चे को 16 साल तक के अपन क्या मानते हैं, पीडियाट्रिक एज मानते हैं। बर्थ से लेकर 16 साल तक हम पीडियाट्रिक एज मानते हैं, यानी बच्चा मानते हैं। Then हम उसको एडल्ट कंसीडर करने लगते हैं। तो वन बाय वन डिस्कस करेंगे क्या-क्या डेवलपमेंटल स्टेजेस होती हैं, क्या-क्या डेवलपमेंट होता है और किस-किस तरीके से आगे ये बढ़ता है।
ठीक है, तो डेवलपमेंटल स्टेजेस या फिर पीडियाट्रिक एज के अंदर क्या-क्या स्टेजेस होती है वो अपन पहले डिस्कस करेंगे, फिर आगे अपने टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे फर्स्ट वन स्टेज इसके अंदर आपको याद रखने, देखें यहाँ से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी क्वेश्चन आता है और आपको भी याद होना चाहिए as a community health officer, आपको ये टॉपिक्स तो कंप्लीटली भेजे में बिठा लेना है। चलिए बढ़ते हैं और यहाँ पर सबसे फर्स्ट जो स्टेज अपन देखते हैं, सबसे फर्स्ट जो स्टेज देखते हैं वो होती है जाइगोट। कौन सी स्टेज होती है? जाइगोट स्टेज होती है। और ये कब से कब तक की होती है याद रखना है आपको। कंसेप्शन से लेकर कब से लेकर, कंसेप्शन से लेकर कितने वीक तक, टू वीक तक की जो स्टेज होती है, यानी फीमेल और मेल दोनों के अंदर क्या हुआ, सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ, उसके बाद क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ। क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ। फर्टिलाइजेशन के बाद से लेकर यानी कंसेप्शन से लेकर टू वीक तक की जो स्टेज होती है, टू वीक तक का जो टाइम पीरियड होता है, that consider zygote stage. कौन से स्टेज में कंसीडर किया जाता है? जाइगोट स्टेज में कंसीडर किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखें। नेक्स्ट स्टेज की अपन बात करें सेकंड स्टेज, और सेकंड स्टेज जो होती है उसको एम्ब्रियोनिक स्टेज कहते हैं या एम्ब्रियो स्टेज कहते हैं। कौन सी स्टेज? एम्ब्रियो स्टेज या एम्ब्रियोनिक स्टेज। और ये एक तरीके से एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है और ये कब से कब तक होती है? टू वीक से लेकर टू वीक से लेकर एट वीक तक की जो टाइम पीरियड होता है उसको एम्ब्रियोनिक स्टेज कहते हैं। कौन सी stage? Embryonic stage second stage होती है। जाइगोट पहली stage, second stage embryonic stage होती है जो कि टू वीक से लेकर टू वीक से लेकर एट वीक तक ये रहती हैं। और इस स्टेज को और इस स्टेज को एक तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? क्योंकि यहाँ पर ऑर्गेनोजेनेसिस होता है। ऑर्गेनोजेनेसिस होता है। क्या होता है? ऑर्गेनोजेनेसिस होता है। ऑर्गेनोजेनेसिस क्या होता है? कुल मिला के अपन कहे जितने भी फीटस के अंदर, जितने भी बेबी के अंदर ऑर्गन का फॉर्मेशन होता है वो कहाँ पर होता है? वो एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर होता है। किस स्टेज के अंदर? एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर होता है। इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह स्टेज आपके रिगार्डेड। ठीक है, तो याद रखें एम्ब्रियोनिक स्टेज दो से लेकर आठ वीक तक होती है और यहाँ पर ऑर्गेनोजेनेसिस होता है। क्वेश्चन आया हुआ है काफी बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन आया हुआ है और जो ट्रेनिंग के रिगार्डेड ऑब्जेक्टिव्स पेपर देने वाले हैं उनको भी याद रखना है। ऑर्गेनोजेनेसिस की जो प्रोसेस होती है या ऑर्गेनोजेनेसिस कंप्लीट किस स्टेज के अंदर होता है, किस स्टेज के अंदर होता है, आपका आंसर जाएगा एम्ब्रियोनिक स्टेज में। एम्ब्रियोनिक स्टेज कहां से कहां तक होती है? तो टू वीक से लेकर एट वीक तक एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है। ठीक है, तो दो स्टेज हमने पढ़ी। तीसरी स्टेज हम देखें, तीसरी स्टेज हम देखें तो ये होती है फीटस स्टेज। ये होती है फीटस स्टेज। कौन सी स्टेज? फीटस स्टेज ये होती है। और ये कब से कब तक होती है फीटस? एट वीक के बाद, एट वीक के बाद forty week of gestation, forty week of gestation जो होता है वो फीटस स्टेज होती है, यानी फीटल स्टेज होती है। कब से कब तक? आठ वीक के बाद चालीस वीक तक फीटस स्टेज बोला जाता है। तो तीन स्टेज बेसिकली आपको याद होनी चाहिए, तीन स्टेज बेसिकली आपको याद होनी चाहिए और इन तीनों स्टेज को, तीनों स्टेज को इंट्रा यूटेराइन स्टेज या फर्स्ट स्टेज के नाम से जाना जाता है। क्या जाना जाता है? इंट्रा यूटेराइन स्टेज है ये, इंट्रा यूटेराइन स्टेज है। याद रखें इंट्रा यूटेराइन स्टेज के अंदर ये तीनों स्टेजेस शामिल होती हैं, जाइगोट, एम्ब्रियो और फीटस, तीनों इंट्रा यूटेराइन स्टेज होती है। ठीक है, यानी ये तीनों ही मदर के अंदर होती हैं, मदर के अंदर जो फीटस के अंदर डेवलपमेंट होता है उसके अंदर होती हैं। नेक्स्ट स्टेज अपन बात करें एक्स्ट्रा यूटेराइन स्टेज होती है जो कि बर्थ से लेकर 28 वीक तक होती है। रिमेनिंग जो भी स्टेज आएगी वो एक्स्ट्रा यूटेराइन होगी। इंट्रा यूटेराइन के अंदर तीन स्टेजेस बेसिकली होती हैं। जाइगोट जो कि फर्स्ट स्टेज मानी जाती है, आफ्टर कंसेप्शन से लेकर टू वीक तक ये मानी जाती हैं। Then आगे अपन बात करें तो एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है जो कि आफ्टर टू वीक से लेकर अप टू एट वीक तक मानी जाती है और ये ऑर्गेनोजेनेसिस की प्रोसेस होती है। यहाँ पर ऑल ओवर जितने ऑर्गेनो ऑर्गन्स वगैरह होते हैं जिनका बनना होता है, जिनका डेवलपमेंट होता है वो हो जाते हैं। ठीक है, तो ये ऑर्गेनिक जेनेसिस प्रोसेस होती है यहाँ पर और एम्ब्रियोनिक स्टेज ये होती है। नेक्स्ट फीटस स्टेज होती है जो कि after eight week to forty week तक, ठीक है, आफ्टर यानी आठ वीक से लेकर चालीस वीक तक की ये स्टेज होती है, that is foetus stage. Next stage की अपन बात करें जो कि होती है न्यू बोर्न। नेक्स्ट स्टेज होती है न्यू बोर्न या नियोनेट, न्यू बोर्न या फिर नियोनेट, याद रखें न्यू बोर्न या फिर नियोनेट स्टेज होती है और ये कब से कब तक होती है? बर्थ हुआ, बेबी का बर्थ हो गया और बर्थ होने के बाद से लेकर 28 दिन तक, 28 डेज तक की जो स्टेज होती है, जो टाइम पीरियड होता है उसको कहते हैं नियोनेट या न्यू बोर्न स्टेज, नियोनेट या फिर न्यू बोर्न स्टेज। याद रखें, याद नहीं रहता तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अपनी डायरी में, अपने नोटबुक में भी जरूर नोट कीजिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी क्वेश्चंस आते हैं काफ़ी बार। ठीक है, तो बर्थ से लेकर 28 वीक्स तक की अपन बात करें उसको न्यूबॉर्न स्टेज या नियोनेट स्टेज कहते हैं। इसको दो टाइप में क्लासिफाइड किया हुआ है, न्यूबॉर्न स्टेज को दो टाइप में क्लासिफाइड किया हुआ है। फर्स्ट टाइप जो क्लासिफिकेशन किया हुआ है वो अर्ली नियोनेट या अर्ली न्यूबॉर्न कहते हैं, अर्ली नियोनेट कहते हैं। और सेकंड टाइप का है उसको लेट नियोनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? लेट नियोनेट कहते हैं। तो फर्स्टली अपन देखें न्यूबॉर्न और नियोनेट स्टेज को दो टाइप में क्लासिफाइड किया हुआ है, अर्ली नियोनेट और लेट नियोनेट। अर्ली नियोनेट को कब से कब तक कहेंगे? जन्म हुआ, बर्थ हुआ, बर्थ से लेकर सेवन डेज तक की जो स्टेज होगी, बर्थ से लेकर सेवन डेज तक की जो स्टेज होगी उसको अर्ली नियोनेट स्टेज कहेंगे। क्या कहेंगे? अर्ली नियोनेट स्टेज कहेंगे। आफ्टर that eight week से लेकर, सॉरी एट डेज से लेकर, यानी सेवन डेज यहाँ तक इंक्लूड हो गया। सेवन डेज के बाद यानी आफ्टर सेवन डेज क्या आएगा? एट डेज आएगा। तो एट डे, आठवें दिन से लेकर कितने दिन तक? ट्वेंटी एट डेज तक, यानी अट्ठाईस दिन तक की जो स्टेज होती है वो लेट नियोनेट के अंदर आती हैं। याद रखिए। तो अभी तक जो स्टेज हमने देखी, first one zygote stage, then embryo stage, then foetus stage. Foetus stage के बाद फीटस स्टेज के बाद नियोनेट और न्यूबॉर्न स्टेज आती है, जो कि बर्थ से लेकर 28 डेज तक होती है। इसको दो टाइप में क्लासिफाइड किया हुआ है, अर्ली नियोनेट और लेट नियोनेट। अर्ली नियोनेट को बर्थ से लेकर सेवन डेज तक इंक्लूड किया हुआ है, लेट नियोनेट को एट डेज से लेकर 28 डेज तक इंक्लूड किया हुआ है। याद रखिए, ये सारी स्टेज आपको याद होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। याद रखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, भले याद नहीं रहता है तो, या नोटबुक में आप नोट कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्टेज अपन जानते हैं। न्यू बोर्न के बाद यानी नियोनेट के बाद कौन सी स्टेज आएगी? तो न्यू, नियोनेट और न्यू बोर्न के बाद इन्फेंसी स्टेज आएगी। कौन सी स्टेज आएगी? इन्फेंट आएगी। इन्फेंट स्टेज या इन्फेंसी स्टेज अपन इसको बोल सकते हैं। ये कब से कब तक की है? देखिए, हमने न्यू बोर्न की बात की, न्यूनेट की बात की, न्यू बोर्न की अपन ने बात की, तो वो बर्थ से लेकर कहाँ तक इंक्लूड किया? बर्थ से लेकर 28 डेज तक हमने इंक्लूड कर लिया, यानी वन मंथ तक हमने इंक्लूड कर लिया। कहाँ तक? वन मंथ तक हमने इंक्लूड कर लिया। तो इन्फेंट जो स्टेज होती है वो वन मंथ से लेकर वन मंथ से लेकर कहाँ तक होगी? वन मंथ से लेकर वन ईयर तक होगी, यानी एक महीने से लेकर एक साल की जो एज होती है, एक महीने से लेकर एक साल तक की जो एज होती है उसको इन्फेंटी या इन्फेंसी स्टेज कहेंगे या इन्फेंट कहेंगे, यानी उस बच्चे को क्या कहेंगे? इन्फेंट हम कहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेज होगी टोडलर स्टेज। नेक्स्ट स्टेज होगी टोडलर स्टेज। और टोडलर, टोडलर स्टेज कब से कब तक की होगी? ये स्टेज होगी वन ईयर तक तो कंप्लीट हो गया। वन ईयर से लेकर थ्री ईयर तक की बात करें तो वो टोडलर स्टेज होती है। एक साल से लेकर तीन साल तक की जो स्टेज होती है वो टोडलर स्टेज होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेज की तरफ। तो तीन साल तक अपन पढ़ चुके हैं। आगे होती है pre schooler age, pre schooler stage या प्री स्कूलर एज अपन कहेंगे। प्री स्कूलर एज के अंदर कहाँ से कहाँ तक आएगा? तो तीन वर्ष तक, हाँ, थ्री इयर्स तक हमने पढ़ लिया है कि वो टोडलर होता है। तो आफ्टर that three year के बाद से लेकर थ्री ईयर के बाद से लेकर सिक्स ईयर तक अपन काउंटिंग करते हैं, उसको प्री स्कूलर प्री स्कूलर एज कहते हैं या प्री स्कूलर स्टेज अपन कहते हैं। उसके बाद सिक्स ईयर तक कंप्लीट हो गया। सिक्स ईयर के बाद अपन बात करें तो स्कूल एज आती है, स्कूल एज आती है और स्कूल एज कहाँ से कहाँ तक होती है, सिक्स ईयर तक हमने देख लिया, यानी आफ्टर that six year से लेकर छः साल से लेकर बारह साल तक, छः साल से लेकर बारह साल तक यानी six year to twelve year तक की जो एज होती है उसको स्कूल एज कहते हैं, उसको स्कूल एज कहते हैं सिक्स ईयर से लेकर ट्वेल्व ईयर तक, यानी छः साल का बच्चा और बारह साल का बच्चा स्कूल एज के अंदर काउंटिंग की जाती है, यानी सिक्स ईयर से लेकर ट्वेल्व ईयर तक का जो बच्चा होता है उसको स्कूल एज के अंदर माना जाता है। और लास्टली और फाइनली जो स्टेज होती है जिसको एडल्ट आप कहते हैं, एडोलसेंट स्टेज। कौन सी स्टेज? एडोलसेंट स्टेज। और एडोलसेंट स्टेज जो होती है आफ्टर that twelve year तक हमने देख लिया, ट्वेल्व के बाद थर्टीन ईयर से काउंटिंग स्टार्ट हो जाती है, थर्टीन ईयर से काउंटिंग स्टार्ट हो जाती है और एटीन ईयर तक काउंटिंग होती है। हाँ, काफ़ी सारी बुक्स में आपको 18 की जगह 19 भी देखने को मिलेगा। कंफ्यूज नहीं होना है, नॉर्मल बेसिकली आपको याद रखना है, बाकी आगे की स्टेज आपको ऑलरेडी याद होगी, ठीक है। तो एडोलसेंट स्टेज होती है आफ्टर that 13 year के बाद 13 साल से लेकर 18 साल 19 साल तक, 19, 18 और 19 तक की अपन बात करें तो वो एडोलसेंट स्टेज के अंदर आता है। किस स्टेज के अंदर आता है? एडोलसेंट स्टेज के अंदर आता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स जो स्टेज हमने देखी वो आपको याद होगी, अगर नहीं है तो याद रखिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे रिगार्डेड क्वेश्चंस आता है आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। आप नर्सिंग स्टूडेंट हैं तब भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा, कॉम्पिटेटिव एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हैं तब भी मिलेगा, और स्पेशली सीएचओ ट्रेनिंग आप कर रहे हैं तो उसमें भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में काफ़ी बार इससे रिगार्डेड क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ से कोई सी भी एज दे दी जाती है, बताइए कितने साल का होगा या कितने ईयर से कितने ईयर तक की उसकी एज होगी, या इतने साल का बच्चा है उसको किस स्टेज, किस स्टेज के अंदर इंक्लूड करेंगे। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। और साइकोलॉजी के अंदर स्पेशली ये सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।